नमस्कार श्रोताओं, कार्यक्रम आरोग्य में आप सभी का स्वागत है। स्वीकार कीजिए Akanksha Singh का नमस्कार। और आज हमारे साथ हैं आईएमएस बीएचयू आयुर्वेद संकाय से डॉक्टर ममता तिवारी। कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
श्रोताओं, आज का विषय है मासिक धर्म और स्त्री स्वास्थ्य में आयुर्वेद की भूमिका। इस विषय पर आपके प्रश्नों का उत्तर आज डॉक्टर साहिबा देने वाली हैं। तो आइए ये पहली कॉल लेते हैं। हेलो, कौन बोल रही हैं, कहाँ से?
मैं लालगंज से बोल रही हूँ। हमारा नाम है कामना उपाध्याय।
जी, डॉक्टर ममता तिवारी हमारे साथ हैं।
मेरा प्रश्न यही है सर कि हमारे पास एक लड़की है अट्ठारह साल की उम्र हो गई है। अब उसके एमसी में कुछ गड़बड़ी है।
जी।
पहले तो हो गई सोलह सत्रह साल की अवस्था में, लेकिन अब लगभग दो महीना, चार महीना के बाद कभी कल को दिखाई दे रहा है।
जी। जी।
यही समस्या हमारे पास है।
और कुछ बताना चाहेंगी आप?
नहीं बताना तो यही है,
आपकी बच्ची कितने साल की है?
अट्ठारह साल की उम्र हो गई है।
आपकी बच्ची का एक बार आप किसी डॉक्टर से थोड़ा सा चेकअप कराइए, क्योंकि जब एमसी 16 साल में, जैसे आपने बताया कि 16 साल में शुरू हुई थी, तो अभी तो शुरू के दिनों में थोड़ा सा इरेगुलर रहता है, मतलब कम ज़्यादा होते रहता है, समय पे नहीं आता है, कभी ज़्यादा हो सकता है, कभी कम भी हो सकता है।
जी।
तो अभी आप उतना इसका फिक्र ना करें।
जी।
और अगर आपको अभी दिक्कत लग रही है, जैसे बच्ची का वेट कितना है, अगर बच्ची का वेट कम होगा, बच्ची कमज़ोर होगी, तो भी हो सकता है उसका मानसिक धर्म कम आए।
जी। नहीं नहीं सर, ऐसा है कि बच्ची जो है एकदम से तंदुरुस्त है, हेल्दी भी है।
ज़्यादा तंदुरुस्त भी होगा तो भी दिक्कत होगी।
नहीं, ज़्यादा तंदुरुस्त नहीं है, मतलब कि अपने
ठीक है, हाँ हाँ, वज़न बहुत ज़्यादा तो नहीं है?
नहीं नहीं नहीं, अब बहुत कमज़ोर भी नहीं है।
नहीं, हाँ तो ठीक है, लेकिन जैसे जैसे उसका सही समय पे नहीं आ रहा है, तो फिर भी एक पेट का आप उनको अल्ट्रासाउंड किसी डॉक्टर के परामर्श से करा सकते हैं, तो ये देखा जा सकता है कि अंदर कोई दिक्कत है या नहीं है, और उसके बाद ही आप किसी का दवा उनको शुरू करिएगा।
जी। जी। अच्छा, तो आप ये बताइए सर कि मैं अशोकारिष्ट रखी हूँ, उसको पिला सकती हूँ कि नहीं?
जी। नहीं नहीं नहीं, अशोकारिष्ट आप नहीं पिला सकती। अशोकारिष्ट पिलाने से कम हो जाता है, और अशोकारिष्ट ज्यादा जिनको होता है उनको दिया जाता है। अशोकारिष्ट बिल्कुल मत दीजिएगा अगर कम हो रहा है।
जी, ये तो पहले जी।
आप पहले किसी चिकित्सक को उनको दिखा लें, उनका परामर्श ले लें, उनकी कुछ जांचें करा लें। बिना डॉक्टर को दिखाए कोई दवा, कोई भी इलाज मत शुरू करिए।
नहीं नहीं, ऐसा इलाज नहीं किए।
बच्ची को सफ़ेद पानी तो नहीं जाता, और भी बहुत सारी समस्याएं होती हैं।
नहीं नहीं नहीं, ये सब की कमी नहीं है, लेकिन कभी कभी कहती है कि पेट में दर्द हो रही है। अब पेट में कमर में दर्द हो रही है।
हाँ जी।
उसके बाद
हाँ जी, इसीलिए तो मैंने बोला एक बार आप चिकित्सक को दिखाइए, वो सही तरीके से उनको डायग्नोस करेंगे और फिर इसका इलाज आप उनसे कर सकती हैं।
जी।
और बाकी उनकी दिनचर्या नियमित रखिए, सही समय पे उठें, सही प्रकार का भोजन करें, थोड़ा फिजिकल एक्सरसाइज अगर बिल्कुल कुछ नहीं करती हैं, सिर्फ स्कूल जाती हैं तो थोड़ा फिजिकल एक्सरसाइज भी करा करें।
नहीं सर। मतलब चार पाँच किलोमीटर साइकिल चलाकर जाती आती है।
हाँ तब ठीक है।
ऐसी बात नहीं है कि काम भी उससे लिया जाता है।
हाँ तब ठीक है। तो ये सब अगर ठीक है, आहार वगैरह उनका सही ले रही हैं, तो आप उनको फिर भी किसी भी बीमारी के लिए हमें पहले एक बार चिकित्सीय परामर्श ले लेना चाहिए, डॉक्टर को दिखा लीजिए, उसके बाद आप उनको वो जो भी ट्रीटमेंट डॉक्टर बताएं वो आप शुरू कर सकते हैं।
जी। अच्छा फिर अब आप कब मिलेंगी? कहाँ मिलेंगी?
हम हम तो बीएचयू में बैठते हैं, मरीजों को देखते हैं, आप उनका आयुर्वेद भी इलाज कर सकती हैं।
अच्छा तो बीएचयू आप किस समय बैठती हैं और किस दिन को बैठती हैं?
मैं बीएचयू में सर सुंदरलाल हॉस्पिटल जो है, बीएचयू का अस्पताल है, उसमें शनिवार को बैठती हूँ।
समय आपका क्या है?
समय ओपीडी टाइमिंग्स हमारी नौ बजे से एक बजे तक होती है सुबह में।
अच्छा ठीक है इसके लिए आपको धन्यवाद है। हमारी समस्या का आप हल निकाल दें।
आयुर्वेद विभाग में आप आके दिखा सकते हैं। जी धन्यवाद।
हेलो, कार्यक्रम आरोग्यम, कौन बोल रहे हैं?
हेलो। जी हम भदोही से बोल रहे हैं बिंद नगर बवई से हंसराज बिंद।
बोलिए, क्या प्रश्न है आपका? आज हमारे साथ हैं डॉक्टर ममता तिवारी, आईएमएस बीएचयू आयुर्वेद संकाय से।
जैसे मैम जी जैसे मानसिक धर्म में इधर उधर होता है तो हम ये चाहते हैं कि कैसे वो सही हो सकता है।
आपके घर में किसी को दिक्कत है?
जी जी।
जी बताइए क्या परेशानी है?
एक महीने में एक बार होना चाहिए जैसे कभी ऊपर आ जाता है कभी नीचे आ जाता है।
जी
वही चाहते हैं कि एक समय से समय बढ़ता रहता है एक एक दिन बढ़ना चाहिए लेकिन वो कभी तीन दिन चार दिन पाँच दिन आगे पीछे हो जाता है।
नहीं,
तो हम ये
देखिए तीन से पाँच दिन का आगे पीछे होना नॉर्मल माना जाता है। एक दो दिन या तीन दिन अगर किसी का इस महीने आगे बढ़ गया नॉर्मल होता है, पीछे भी हो सकता है आगे भी हो सकता है, उसको कोई समस्या नहीं मानना चाहिए।
तो उससे कोई दिक्कत समस्या तो नहीं।
जब दस दिन से ज़्यादा का डिफरेंस आएगा, आठ या दस दिन से ज़्यादा का डिफरेंस आएगा, तब हम उसको इस तरह मानेंगे कि वो कुछ गड़बड़ हुआ। एक दो दिन तीन दिन नॉर्मल होता है।
तो मान लीजिए चार से पाँच दिन होता है तो वो नॉर्मल ही रहेगा।
हाँ जी, ऑलमोस्ट नॉर्मल है।
तो कोई बाद में दिक्कत तो नहीं होगा ना मैम?
नहीं, ये क्या हर बार होता है? जैसे हर बार ही चार दिन बढ़ता है क्या?
हर बार होता है। हाँ हर बार या तो पीछे हो जाता है या तो आगे हो जाता है।
अच्छा, उम्र क्या है उनकी?
उम्र मान लीजिए कि पच्चीस साल के ऊपर है
हाँ तो ठीक है, अगर हर बार चार दिन बढ़ता है, जैसे हर महीने जिस डेट को आना है उस डेट से अगर चार दिन बढ़ जाता है हर महीने, तो भी ये नॉर्मल है।
उसमें कोई दिक्कत तो नहीं होगी ना
नहीं, कोई दिक्कत नहीं। उसमें कोई और समस्या है, जैसे ज़्यादा ब्लीडिंग होती है क्या, या ब्लीडिंग के दौरान दर्द बहुत होता है क्या?
नहीं नहीं ये सब नहीं ये सब नहीं होता।
हाँ तो फिर उसमें कोई भी आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। हर महीने अगर तीन दिन या चार दिन बढ़ जाती है पुरानी डेट से तो कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक ठीक है मैम तब यही जानकारी चाहते थे हम। धन्यवाद।
धन्यवाद। डॉक्टर, अक्सर महिलाएँ हैं या युवतियाँ हैं, वो ये शिकायत करती हैं कि मासिक धर्म कभी जल्दी आ रहा है, कभी देर से आ रहा है, तो ये कितना दिन आगे पीछे होना ठीक रहता है? मतलब चिंता की कोई बात नहीं है।
नॉर्मली जो हमारी मेंस्ट्रुअल साइकिल है या मासिक धर्म का जो चक्र है वो 28 डेज़ टू 34 डेज़ तक का नॉर्मल माना जाता है। किसी का 28 दिन का साइकिल हो सकता है, किसी का 30 दिन का हो सकता है, किसी का 32 दिन का हो सकता है। एज्यूम करते हैं या मान लेते हैं कि किसी का 10 तारीख को आता है तो अगर उनका साइकिल दो दिन पहले आता है या दो दिन बढ़ के आता है, या आठ तारीख को आए या बारह तारीख को आए, इन दोनों केसेस में ये नॉर्मल माना जाएगा। इसमें कुछ भी दिक्कत परेशानी की बात नहीं है। ये हमारी बॉडी हर एक महीने में कई सारे फैक्टर्स हैं जो हमारे मानसिक धर्म पर असर डालते हैं। जैसे थोड़ा सा वेट अगर हमारा बढ़ गया या कम हो गया, एक महीने में वेट में हल्का सा डिफरेंस आ सकता है। तो वेट के बढ़ने से भी और वज़न के कम होने से भी एक आधे दिन का डिफरेंस आ जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि किसी स्ट्रेस फैक्टर की वजह से हमारे मेंसेस के पीरियड में एक दो दिन का डिफरेंस पुराने पीरियड से आ सकता है। तो ये तीन से पाँच दिन का जो हम डिफरेंस बताते हैं कि अगर ये कम हो जाए या ज़्यादा हो जाए तो बहुत ज़्यादा चिंता करने का विषय नहीं है। लेकिन अगर मोर देन टेन डेज़ का डिफरेंस आ रहा है, आठ से दस दिन मतलब रेंज है तो ज़रूर एक साइकिल आप वेट करिए, आप दूसरा साइकिल ऑब्जर्व करिए एक बार, उसको देखिए। अगर दूसरा साइकिल, तीसरा साइकिल इसी पैटर्न पे दस दिन आगे या दस दिन पीछे हो रहा है तो ज़रूर आप किसी चिकित्सक का परामर्श लीजिए, उनको दिखाइए और अपनी ज़रूरी जांच, जैसे अल्ट्रासाउंड बेसिक इन्वेस्टिगेशन है, बेसिक जांच है जो इन सभी केसेस में हम करवाते हैं, तो आप एक बेसिक अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं, खुद भी जाके करा सकते हैं, नहीं तो किसी चिकित्सक के परामर्श से ज़रूर करवा लें और उसके बाद एक डॉक्टर को प्रॉपर दिखाकर आगे की सलाह ले सकते हैं।
डॉक्टर, ये अगला कॉल ले लेते हैं, देखें किसका है।
हेलो।
कौन बोल रही हैं, कहाँ से?
जी मेरा नाम सुनीता सिंह है। मैं सुंदरपुर से बोल रही हूँ।
बताइए आपका क्या प्रश्न है मासिक धर्म और आयुर्वेद से संबंधित। आज हमारे साथ हैं डॉक्टर ममता तिवारी।
नमस्ते मैम मेरी बच्ची है छोटी मतलब अभी उसका रिसेंटली है मासिक धर्म शुरू हुआ है कुछ महीने पहले से तो उसमें कंटिन्यूटी नहीं है।
जी। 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 कितने साल की है आपकी बच्ची?
तो जी मैम वो थर्टीन प्लस है।
थर्टीन इयर्स की आपकी बेटी है और उसका मेंसेस अभी शुरू हुआ है। कितने दिन पहले शुरू हुआ?
हाँ आठ नौ महीने पहले से शुरू हुआ है।
आठ नौ महीने पहले शुरू हुआ है। तो अगर उसका महीना अभी ठीक से नहीं आता, मतलब कभी कभी ज़्यादा दिन हो जाते हैं ना, जैसे आपने बताया कि कभी कभी काफ़ी दिन होते हैं उसके बाद फिर आता है महीना।
हाँ। हाँ। जी जी।
तो देखिए मैम, अभी तो ये शुरू हुआ है तो इस तरह की इरेगुलरिटी मतलब इस तरह का चढ़ाव उतार नॉर्मल है।
जी।
इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चिकित्सक को भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अभी एक दो साल ये ऐसे ही ऊपर नीचे होता रहता है, क्योंकि अभी बच्ची बहुत छोटी है और अभी हमारे शरीर में जो परिवर्तन हो रहे हैं वो पूरे फिक्स नहीं हुए हैं, मतलब स्थायी नहीं हुए हैं।
जी।
ये जो हार्मोन्स हमारे बॉडी में अब चेंज होने लगते हैं जब उम्र तेरह साल चौदह साल की आती है, तो इनको स्टैब्लिश होने में या इनको फिक्स होने में शरीर में स्थायी रूप लेने में थोड़ा सा समय लगता है। जब ये स्थायी रूप से हो जाएगा तो फिर ये जो समस्या है उतार चढ़ाव की ये नहीं रहेगी।
जी।
तो अभी आप बच्ची को जो भी मेंस्ट्रुअल हाइजीन है, कैसे उस समय रख रखाव करना चाहिए, क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, कैसे पैड्स यूज़ करने हैं, कैसे साफ सफाई रखनी है, जैसे बहुत ज़्यादा कूदना नहीं है, बहुत ज़्यादा शारीरिक श्रम बहुत ज़्यादा नहीं करना है।
जी जी।
अभी नया नया बच्चे को शुरू हुआ है तो बॉडी एडजस्ट करने के लिए थोड़े दिन उसको इन सब चीज़ों से उतने दिनों के लिए परहेज रखना चाहिए, चार पाँच दिन जो ब्लीडिंग होगी उतने समय के लिए। साथ ही साथ उसके खान पान का भी बेहद ध्यान रखिए कि वो जो खाएं, क्योंकि अब महीना शुरू हो गया तो वो उनका महीना रेगुलर सही प्रकार से आए, इसके लिए उनकी डाइट भी आपको ध्यान रखनी होगी।
जी।
फास्ट फूड ना खाएं, जो न्यूट्रिशियस फूड है, संतुलित आहार है, घर का बना हुआ भोजन है, वो सही प्रकार से लें। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए और अभी इसके लिए कोई ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
जी। ठीक है मैम बहुत बहुत धन्यवाद बहुत अच्छा।
धन्यवाद। आज इस संचार माध्यम से मैं लोगों को अवगत कराना चाहूँगी कि अगर किसी भी लड़की का जो कि 16 साल से लेके 25 या 28 साल की उम्र में है, उनका मासिक धर्म अगर एक या दो दिन रहता है तो ये उनके मासिक धर्म की एक बड़ी गड़बड़ी की ओर इशारा करता है और इसके लिए उनको सही प्रकार से चिकित्सीय परामर्श लेना चाहिए। चिकित्सीय परामर्श अगर नहीं ले सक रहे हैं तो कम से कम जो माताएं हैं उनकी, जो उनके घर के बड़े बुजुर्ग हैं, ये इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि वो बच्चियां अपना भोजन जो है वो सही प्रकार से लें, जिसमें कि सभी प्रकार के न्यूट्रिएंट्स, सभी प्रकार के पोषक तत्व उनको मिल रहे हों। एक संतुलित आहार वो बच्चियां ज़रूर लें, क्योंकि अगर इस एज में प्रॉपर तरीके से न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, पोषण शरीर को नहीं मिलेगा, तो आने वाली आगे की फेज में जब उनका मेंस्ट्रुएशन एक बड़ी समस्या के रूप में शादी के समय, विवाह के समय घर वालों के सामने आता है तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। शादी होने के बाद भी अगर इस तरह की समस्या बनी रहती है तो बच्चा नहीं हो रहा है और फर्टिलिटी इश्यूज होने लगते हैं, इससे भी लड़कियों को और साथ ही साथ उनके घर वालों को बहुत स्ट्रेस होता है। इसलिए ये चीज़ बहुत पहले से ही सुधार में आ सकती है। इसको रातों रात या दो दिन की दवा, एक महीने की दवा से नहीं सुधारा जा सकता। कभी कभी तो पूरा पूरा साल भर भी इलाज करना पड़ता है। तो धैर्य बनाए रखें और अगर किसी को ऐसी समस्या है और वो कोई इलाज ले रहे हैं तो इसको धैर्यपूर्वक करें।
जी हेलो, कार्यक्रम आरोग्यम, कौन?
मैं सोनल राठौर बात कर रही हूँ बनारस से।
जी पूछिए, आपका प्रश्न क्या है? आज हमारे साथ हैं डॉक्टर ममता तिवारी।
हेलो।
हाँ जी, बताएँ।
हाँ, मुझे ना पीसीओडी की प्रॉब्लम है, जो कि जब मैं इंग्लिश दवा खाती हूँ तो फिर रिलैक्स फील होता है, बट जब मैं छोड़ देती हूँ तो मुझे फिर से प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है।
हाँ जी।
तो क्या ऐसा कुछ आयुर्वेद में है जो आप मैं ट्रीटमेंट स्टार्ट करूँ और फिर मेरी पीसीओडी बिल्कुल खत्म हो जाए?
देखिए, पीसीओडी के बहुत सारे कारण होते हैं पीसीओडी हो जाने के, और उसमें से कुछ प्रमुख कारण हमारी अपनी दिनचर्या और हमारी अपनी लाइफस्टाइल के होते हैं।
हम्म
पीसीओडी में ऐसा होता है कि हमारी जो एग है वो रिलीज नहीं होती हमारी ओवरी से, और उसकी वजह से हमारी ओवरी में छोटे छोटे कई सारे सिस्ट बन जाते हैं, जिसकी वजह से वो हॉर्मोन्स जो ओवरी से सिक्रीट होने चाहिए और हमारे मेंसेस को नॉर्मल जो रखते हैं वो सही प्रकार से नॉर्मल मेंस्ट्रुएशन हमें नहीं आता।
हम्म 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 हम्म
टेस्टोस्टेरोन जो एक मेल हार्मोन होता है वो हमारी बॉडी में बढ़ जाता है। इससे कई सारी लड़कियों को फेशियल हेयर्स की भी प्रॉब्लम हो जाती है।
हम्म।
दूसरा, इससे वेट गेन भी होता है और आगे जाके आपको डायबिटीज भी हो सकती है।
वेट गेन तो मेरा बहुत ज्यादा हो गया है। मेरी अभी थ्री मंथ्स की बेटी है, जो कि मेरी पहली प्रेगनेंसी और ये सेकंड प्रेगनेंसी में टेन इयर्स का डिफरेंस है।
जी।
तो ये मुझे प्रॉब्लम हुई थी, तो मैंने ट्रीटमेंट किया तो फिर डॉक्टर ने तो बिल्कुल कह दिया था कि नहीं अब आप कंसीव नहीं कर पाएँगी, लेकिन फिर मैंने होप छोड़ दिया था, लेकिन फिर मैं प्रेग्नेंट हो गई और फिर मेरी बेटी हुई, लेकिन टेन इयर्स का गैप हो गया उसके बीच में।
जी। हाँ जी, ओवुलेशन सही प्रकार से नहीं होता, इसकी वजह से जो बच्चा कंसीव नॉर्मली होना चाहिए वो लोग नहीं कर पाते हैं।
हम्म।
फर्टिलिटी इश्यूज होते हैं, उसके लिए वो बहुत सारी जगह पे ट्रीटमेंट लेते हैं।
हम्म
तो इनका जो प्रमुख कारण होता है, जैसे आपको भगवान की कृपा से बच्ची हो गई, लेकिन बहुत सारे कपल्स ऐसे हैं कि वो इस वजह से कंसीव नहीं कर पाते हैं और इधर उधर इलाज के लिए भटकते रहते हैं।
हम्म। हम्म हम्म
सभी की जानकारी के लिए मैं बताना चाहूंगी कि आयुर्वेद में इसका बहुत बेहतर उपाय है, फर्टिलिटी इश्यूज के लिए भी है जो पीसीओ से रिलेटेड है, और कई सारी ऐसी लड़कियां हैं जो अभी फर्टिलिटी की प्रॉब्लम उनको नहीं होती है, लेकिन फिर भी पीसीओडी उनको होता है या पीसीओएस होता है।
हम्म
तो आयुर्वेद में इसका बहुत ही बेहतर इलाज है और इससे इस डिजीज को पूरी तरह रिवर्ट किया जा सकता है, पूरी तरह सही भी किया जा सकता है, बशर्ते आप धैर्य रखकर आयुर्वेद का इलाज करें और साथ ही साथ जो भी परामर्श आपको परहेज बताई जाती है खान पान से रिलेटेड, लाइफस्टाइल से रिलेटेड, वो भी आपको साथ ही साथ फॉलो करना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, तो जैसे अब तो मैंने कंसीव कर लिया, मेरी डिलीवरी भी हो गई और सारा कुछ हो गया, फिर मैंने पीसीओडी मैंने चेक नहीं कराया अपना।
जी।
तो फिर क्या आप मुझे सजेस्ट करेंगे कि मैं कंटिन्यू करूँ उसके ट्रीटमेंट या फिर छोड़ दूँ?
अभी तो आपको बच्चा कितना बड़ा है?
अभी थ्री मंथ्स का है।
हाँ तो अभी सिक्स मंथ तक तो लैक्टेशनल एमेनोरिया रहता है, मतलब बच्चा होने के छह महीने बाद तक महिलाओं को मासिक धर्म नहीं होता है क्योंकि बच्चे को दूध पिला रही हैं आप।
हम्म। हम्म।
और इस समय आपको कोई भी आप दवा लेंगी, चाहे वो अंग्रेजी हो या आयुर्वेद की हो, आपके ब्रेस्ट मिल्क के माध्यम से आपके बच्चे को भी जाएगी।
अच्छा। हम्म।
इस चीज के लिए मैं आपसे यही कहूंगी कि अभी आप उसको कुछ भी नहीं करें। आप एक हेल्दी रूटीन, एक हेल्दी लाइफस्टाइल, एक हेल्दी डाइट पैटर्न अडॉप्ट करिए और अगर आपने इतना ही कर लिया तो आपका आधा पीसीओएस रिजॉल्व हो जाएगा बिना दवा के।
हम्म। हम्म।
रूटीन बैलेंस करने का मतलब ये है कि आपको आपके सोने का समय, जैसे आप लेट नाइट नहीं जगिए, बच्चा है, थोड़ी बहुत दिक्कतें होती हैं, लेकिन फिर भी आप कोशिश करें कि आपके सोने और जागने का समय निश्चित रहे।
ये राइट। हम्म हम्म।
दिन में थोड़ा सा समय निकाल के आप योगासन का प्रैक्टिस कर सकती हैं, कुछ आसनों का, ध्यान का, स्ट्रेस लेवल अपना कम रखें। साथ ही साथ डाइट जो आप लें वो कैलोरीज में कम होनी चाहिए और न्यूट्रिशन में ज्यादा होनी चाहिए, और ये आपके बच्चे के स्वास्थ्य पे भी अच्छा प्रभाव डालेगा।
जी।
मैं इसके लिए आपको एक अच्छा एग्जाम्पल बताती हूँ। एक हलीम के बीज आते हैं, हलीम कहते हैं हिंदी में, उसे गार्डन क्रेस सीड्स भी कहते हैं।
ओके। हम्म।
आपको किसी भी पंसारी की दुकान पे वो मिल जाएंगे। उनको थोड़ा देर पानी में सोक करके रखें लगभग दो घंटे के लिए, और उसको फिर दूध में पका लीजिए और उसको आप भी लीजिए, और आपका बच्चा तो बहुत छोटा है तो आपके ब्रेस्ट मिल्क के माध्यम से वो बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है और एक तरह से वेट लॉस भी करता है।
हम्म हम्म।
तो इस तरह की जो चीजें होती हैं खाने पीने में, हमको वो इंक्लूड करनी चाहिए। आप दलिया खा सकते हैं, जैसे मल्टीग्रेन का दलिया बाजार में मिलता है।
हम्म।
आप दाल चावल की जगह दलिया बनाकर खाइए इस समय में, इसमें सब्जियां डाल सकते हैं।
हम्म हम्म।
तो इस तरह की डाइट पैटर्न अगर आप थोड़ा सा अपना चेंज करेंगी तो आपकी जो ये बीमारी है पीसीओडी की, इसमें इम्प्रूवमेंट धीरे धीरे आपको बिना दवा के ही आने लगेगा।
हम्म।
और साथ ही थोड़े बहुत योगासन अगर आप सुबह पंद्रह मिनट आधे घंटा भी अपने आप को दे सकती हैं तो आप अभी इस फेज में दवाओं पर कुछ भी मत करिए, आप इन्हीं चीजों को ठीक करिए तो आपको काफी सुधार मिल जाएगा।
Okay ma'am.
धन्यवाद।
हेलो, कार्यक्रम आरोग्यम, कौन बोल रही हैं, कहाँ से?
मैम मेरा नाम दीपा मिश्रा है, मैं इंदिरा नगर कॉलोनी खजरी वाराणसी से बोल रही हूँ। मैम मुझे पीरियड से रिलेटेड ही प्रॉब्लम है कि जब पीरियड्स आने वाले होते हैं तो लगभग तीन चार दिन पहले से बहुत पेन होता है और आने के भी तीन दिन बाद तक बहुत पेन होता है। बहुत तगड़ी पेन किलर मैं खाती हूँ मैम, तभी मुझे मतलब मैं उठ बैठ पाती हूँ। उल्टियाँ भी बहुत होती है, दर्द की वजह से बहुत प्रॉब्लम होती है। ब्लीडिंग वगैरह तो नॉर्मल है लेकिन पेन बहुत ज़्यादा होता है।
दीपा जी, आपने दवा को लेने के पहले अपनी कभी कोई जांच कराई है इस समस्या के लिए?
और नहीं मैम, हमने जाँच तो कोई अलग से अभी तक नहीं कराई है, क्योंकि कभी ऐसी कोई ज़रूरत नहीं लगी और जब ये आता है तभी प्रॉब्लम होती है।
जी।
एक बार एक डॉक्टर को मैंने कंसल्ट किया तो मैंने दिखाया था, तो वो मतलब अल्ट्रासाउंड ऐसे अलग से नहीं की थी, वो स्क्रीन पे देख के उन्होंने मुझे बताया था कि सब कुछ तो नॉर्मल ही लग रहा है, उससे ज़्यादा कभी कुछ नहीं कराया था मैंने।
और आपको ये समस्या कितने सालों से है?
जब से पीरियड्स आ रहा है तभी से।
आपकी एज क्या है?
फोर्टी।
फोर्टी इयर्स तो दीपा जी, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप एक अल्ट्रासाउंड ज़रूर अपना करा लें, क्योंकि नॉर्मली ये जो समस्या है वो इतने दिनों तक महिलाओं को रहती नहीं है।
मैं भी बता दूँ कि मैं अनमैरिड हूँ।
आप अनमैरिड हैं। जी।
जी।
आप क्या ओवरवेट हैं?
नहीं मैम, नॉर्मल। एक्चुअली मैं फिजिकली हैंडीकैप भी हूँ।
नॉर्मल हैं या? जी तो दीपा जी, आप इसके लिए फिर भी अपना एक अल्ट्रासाउंड ज़रूर करा लीजिएगा, जब भी आपको सुविधा होती है। तो एक रूटीन इन्वेस्टिगेशन के पर्पज से और साथ ही साथ इस समस्या के लिए भी आप एक इन्वेस्टिगेशन अल्ट्रासाउंड का तो ले ही सकते हैं, लोअर एब्डोमेन का। और इस तरह सिर्फ़ दवा खाते रहना एक अच्छी सलाह नहीं होगी।
नहीं नहीं।
और साथ ही साथ आप थोड़ी सी न्यूट्रिशियस डाइट लेना शुरू करिए। न्यूट्रिशियस डाइट कहने का मतलब है मेरा, जैसे अगर आप घी का प्रयोग करती हैं तो आप कुछ दिनों के लिए, जैसे जब आपको पीरियड्स आने वाला होता है उसके एक हफ्ते पहले थोड़ा सा न्यूट्रिशन अपने डाइट में बढ़ा सकते हैं in the form of oils and ghee. जैसे आप घी का हलवा बना सकती हैं, आप सिंघाड़े के आटे का हलवा बना सकती हैं, सूजी का हलवा ले सकती हैं नाश्ते के रूप में या स्नैक्स के फॉर्म में। हफ्ते पहले आपको इन सब तरह की चीज़ें स्टार्ट करनी है। या आप मखाने हैं या ड्राई फ्रूट्स है उसको भी घी में तल के एज अ स्नैक्स कुछ चार पांच चीज़ें ऐसे ले सकती हैं। तो इस तरह की न्यूट्रिशियस चीज़ें थोड़ी सी आपको अपने डाइट में बढ़ानी होंगी। बहुत एक्सेस नहीं करना है, लेकिन थोड़ा सा बढ़ाना है, तो आपकी ये जो पेन फ्रीक्वेंसी है थोड़ा सा कम होगी। साथ ही साथ आप गर्म पानी के बैग से उस वक्त अपने लोअर एब्डोमेन की सिकाई भी कर सकती हैं। आप एक दो बार इन चीज़ों को करके देखें कि आपको कितना इम्प्रूवमेंट होता है, और उसके उसके बाद आपकी जो पेन किलर आपको लेनी पड़ती है वो शायद आपको थोड़ा सा रिलीफ हो जाए।
Thank you. ना लेनी
ये डिपेंड करता है पेशेंट टू पेशेंट की किसको किस चीज़ से कितना रिलीफ होता है। और उसके बाद जैसे ही आपको इम्प्रूवमेंट लगता है तो आप इन चीज़ों को रूटीन में फॉलो करें, हर महीने इस चीज़ को ऐसे ही फॉलो करें और आपकी समस्या ज़रूर ही कम हो जाएगी।
thank you so much ma'am, thank you.
Doctor, कभी कभी महिलाएं और युवतियां किसी न किसी कारण से माहवारी कभी जल्दी या देर से लाने के लिए दवाइयों का प्रयोग करती हैं, क्या ये सही है?
देखिए, जिस प्रकार हमारे शरीर की और सारी क्रियाएं क्रियान्वित होती हैं, जैसे जिस प्रकार हमें भूख लगती है, जिस प्रकार हमें टॉयलेट जाते हैं या वॉशरूम जाते हैं, या जिस तरह हमें नींद आती है, इसी तरह ये भी हमारी बॉडी की एक अपनी नेचुरल प्रक्रिया है, जिसमें हमारी बॉडी के कई सारे ऑर्गन्स एक साथ काम करते हैं और तब एक सही प्रकार से मासिक धर्म सही समय पर, सही अंतराल पर आता है। अगर इसको हमने इंटेंशनली रोकने की कोशिश करी या निकालने की कोशिश करी तो ये एक अच्छी आदत नहीं है। इसी तरह मैं आपको जानकारी ये भी देना चाहूँगी कि जो मासिक धर्म को रोकने के लिए या उसको डिले करने के लिए भी जो दवाएँ यूज होती हैं वो भी हार्मोन्स होती हैं। तो ऐसी दवाएँ अगर आपने कभी एक बार यूज करा तो इसका कोई शरीर पे विशेष प्रभाव नहीं है। लेकिन अगर आप इसको फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं, कई बार यूज़ करते हैं, हर दूसरे तीसरे महीने आप पाँच छः दिन के लिए इस तरह की दवा खाते हैं ताकि आप अपने महीने को डिले कर सकें, तो ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, ये एक अच्छा नहीं रहेगा। क्योंकि ये हार्मोन्स जब हमारे शरीर में जाते हैं तो हमारे बॉडी के जो नेचुरल रिदम है उसको गड़बड़ करते हैं, और जब नेचुरल रिदम बार बार छेड़ी जाएगी तो हो सकता है वो रिदम पूरी तरह से डिसबैलेंस हो जाए, अपने आप में बिगड़ जाए, और फिर इससे आपको आगे जाके किसी भी तरह की सिम्टम हो सकती, किसी भी तरह की परेशानी आ सकती है, और उसको फिर चिकित्सक को और आपको भी कई दिनों तक इलाज करके ठीक कर पाएँगे आप। या कई बार ऐसा भी हो सकता है कि ऐसी बीमारी आए कि आप उसको ठीक ही ना कर पाएँ। जैसे आजकल हम देखते हैं कि कैंसर्स हैं या फाइब्रॉइड्स हैं जो कि बाद में कैंसर में कन्वर्ट हो जाते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग उसके बारे में अवेयर नहीं होते, उन्होंने कभी अल्ट्रासाउंड नहीं कराया होता, तो जो हमारी सेल ग्रोथ होती है वो अनकंट्रोल्ड हो जाती है। तो इसीलिए इन सब समस्याओं को हम अपने से खुद ही ना बुलाएँ इस प्रकार की दवाओं का प्रयोग करके। मैं आप सबसे यही निवेदन करूँगी कि ये हमारा एक नेचुरल प्रोसेस है और इसको छेड़ने की कई बार ऐसी कोशिश ना की जाए कि इसको छेड़छाड़ इसमें करी जाए, तो शायद आपके हेल्थ के लिए ये ज्यादा अच्छा होगा।
थायराइड की समस्या क्या मासिक धर्म की समस्या से जुड़ी हुई है? और आयुर्वेद के द्वारा अगर हमने किसी एक चीज़ का इलाज किया तो क्या दूसरी चीज़ अपने आप ठीक हो जाएगी?
आयुर्वेद में थायराइड की समस्या के लिए इलाज पूर्णतः उपलब्ध है और जो हमारा मासिक धर्म है इसमें थायराइड के साथ साथ आपका ब्लड शुगर, आपका वेट गेन, कई सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपके मासिक धर्म को बदल सकते हैं या उसको बिगाड़ सकते हैं। थायराइड भी उसमें से एक प्रमुख कारण है। तो जिन लोगों को थायराइड की समस्या रहेगी अक्सर उनको देखा जाता है कि उनका मासिक धर्म सही प्रकार से नहीं आता है। तो थायराइड के साथ साथ जिनका ब्लड शुगर भी अनकंट्रोल्ड होगा या जिनका वेट गेन बहुत ज्यादा होगा, ऐसे लोगों को भी ये सारी समस्याएँ मिलती हैं, जुड़ी हुई हैं ये सारी समस्याएँ आपस में। और थायराइड के लिए आयुर्वेद में बहुत सारी ऐसी अच्छी अच्छी दवाएँ हैं, जैसे काचनार गुग्गुल है और वरुणादि कषाय है, ऐसी बहुत सारी दवाएँ हैं जो थायराइड को सुधार में बहुत अच्छी उपयोगी दवाएँ साबित होती हैं।
लेकिन साथ ही साथ हम आयुर्वेद के चिकित्सक होने के नाते पेशेंट की और भी कई सारी असेसमेंट्स करते हैं कि पेशेंट को कौन सी दवा हमें देनी होगी थायराइड के लिए और थायराइड के साथ उसकी और भी जुड़ी हुई जो समस्याएँ होंगी।
डॉक्टर, आप हमारे स्टूडियो में आई और हमारे श्रोताओं के प्रश्नों के समाधान कारक उत्तर आपने दिए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद आकांक्षा जी।
मैम चलते चलते आपकी पसंद का एक गीत श्रोताओं संग सुनेंगे, कौन सा गीत?
जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए।
जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवा। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवा। न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवा। तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवा। हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हाथ। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा, ओ हम नवा। न कोई है न कोई था।
जिंदगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा।